किसान भाइयों नमस्कार, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल mstechnicalkheti में। भाइयों आज की इस वीडियो में आपको जानकारी दूंगा कि धान की रोपाई के बाद कौन सी खाद कितनी मात्रा में तथा किस समय लगानी चाहिए। किसान भाइयों यदि किसान भाइयों आपने अपनी फसल की देखभाल 40 दिन तक सही तरीके से कर ली तो आपकी फसल एक बम्पर पैदावार देकर जाएगी। तो आज की इस वीडियो पर अंत तक बने रहिए। यदि आपने मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और पास वाली घंटी को भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत प्राप्त हो। जब किसान भाई आप अपने धान की रोपाई कर देते हैं तो उससे 2 से 3 दिन के बाद आपको अपने धान की फसल में 50 किलोग्राम यूरिया और 10 किलोग्राम फेरस सल्फेट Sulphur युक्त, जिसमें Sulphur मिक्स होता है, फेरस सल्फेट 10 किलो प्रति एकड़ के हिसाब से आपको बखेर देना है और अपने खेत में पानी भर देना है किसान भाइयों। इससे किसान भाई हमारी फसल को फ़ायदा यह होगा, जो हमारी ज़मीन है उस पर अच्छी काई की परत जम जाएगी और जो हमारे पौधे हैं वह अच्छी तरह से ग्रोथ करने लगेंगे, अच्छा जल्दी फूटने लगेंगे। दूसरा किसान भाइयों, जब हमारी जो फसल है लगभग 10 से 12 दिन की हो जाए तो हमें उसमें 6 किलोग्राम zink 33%, 50 किलोग्राम यूरिया और 300 ग्राम थायोमोक्सम, ये तीनों मिक्स करके डाल देनी है और अपने खेत को सिंचाई कर देनी है किसान भाइयों। भाइयों एक बात का ध्यान रखें कि जो धान में पानी की मात्रा है वह ज़्यादा से ज़्यादा भरी रहने दें, क्योंकि धान एक पानी की ही फसल है और पानी यदि हमें भरपूर मात्रा में मिलेगा तो हमारे धान की फसल आपको एक बम्पर पैदावार देकर जाएगी किसान भाइयों। जो आपकी किसान zink डालेंगे 33% वाली, वो आपके पौधों को हरा भरा रखने की में सहायक करेगी और जो आपका यूरिया है वो पौधों की जो लंबाई और बढ़ाता है और जो हम थाइमोक्सम इसमें डाल रहे हैं वो हमारे दीमक वगैरह को मार देता है किसान भाइयों, जिससे हमारे पौधे स्वस्थ हो जाते हैं और अच्छे से ग्रोथ करने लगते हैं किसान भाइयों। अपने खेत में हमें तीसरी खाद लगभग 20 से 22 दिन की अवस्था में देनी है। जब हमारी धान की फसल 20 से 22 दिन की हो जाए तो हमें अपने धान को तीसरी खाद देनी है किसान भाइयों। इस खाद में किसान भाइयों हमें 50 किलोग्राम यूरिया लेना है और 4 किलोग्राम लेना है फटेरा और 1 किलोग्राम लेना है किसान भाई ह्यूमिक एसिड, जिसमें फोलिक एसिड हो और पोटेशियम साल्ट हो किसान भाइयों। आपको ये मार्केट से 1 किलो लेना है किसी अच्छी कंपनी का। इन तीनों को मिक्स करें और अपनी धान की फसल में किसान भाइयों बखेर दें और सिंचाई कर दें। भाइयों ये जो हम तीनों आइटम डालेंगे अब हम इनके फ़ायदे जान लेते हैं। जो किसान भाइयों हमारा यूरिया है वह पौधों की लेंथ को बढ़ाता है और जो हमारा फटेरा है वो उसमें होने वाली टॉप बोरर, स्टेप बोरर और जिस पत्ता लपेट वगैरह को मार देता है किसान भाइयों। और जो हमारा ह्यूमिक एसिड है किसान भाइयों वह हमारे जो पौधे होते हैं उनकी ग्रोथ अच्छे से करता है और उनमें मेढ़ा करता है, अर्थात किलिंग निकालता है, जिससे हमारी धान की फसल काफ़ी हद तक अच्छी हो जाती है, अर्थात एक हरी भरी फसल दिखाई देने लगती है किसान भाइयों, और हमें उसकी पैदावार भी हमें बम्पर मिल जाती है किसान भाइयों।
भाइयों, हमें लास्ट और अंतिम काम करना है, उसके साथ लेना हमको 50 किलोग्राम यूरिया और 25 किलोग्राम potash. ये दोनों हमें मिक्स करके अपने खेत में बखेर देने हैं और पानी लगा देना है किसान भाइयों। इससे क्या होगा किसान भाइयों, जो हमारी किलरिंग हुई है पौधों की वह सब बराबर हो जाएगी और जो हमारे किले हैं वो उसके साथ साथ चलने लगेंगे किसान भाई, जिससे हमारी फसल छोटी बड़ी नहीं रहेगी, इकसार हो जाएगी। और जो हमारे तने हैं वो काफ़ी मजबूत हो जाएंगे, जो गिरने गिरने लायक नहीं रहेंगे, अर्थात जो हवाएं चलती हैं उनसे आसानी से नहीं गिरेंगे किसान भाइयों, जिससे हमारी धान की फसल खड़ी और अच्छी पैदावार देने वाली हो जाएगी किसान भाइयों। और हमारे खेत को कीट वगैरह भी कम लगेंगे, क्योंकि potash जो हमारे खेत को लगाते हैं, potash और यूरिया ये हमारे खेत को लगभग ये नीम लेपित नीम लेपित यूरिया होता है, जिससे हमारे खेत में कीड़े वगैरह अर्थात जो हमारे उड़ने वाले कीट वगैरह होते हैं ये मर जाते हैं और हमारी जो फसल है वो सुचारू रूप से और स्वस्थ चलती है किसान भाइयों। यदि किसान भाइयों आप किसी अन्य खेती संबंधित वीडियो अगर चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट्स में लिखें, मैं आपकी आपकी जो बात है उसकी वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूंगा। अर्थात जिस टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं आप तो मैं उस पर वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूंगा किसान भाइयों। यदि मेरे वीडियो आपको अच्छे लगते हैं तो मेरी वीडियो को लाइक करें और किसान हित में अधिक से अधिक शेयर करें। Thank you for watching my video.